स्वागत है आप सभी को Gyapan Academy के इस नए वीडियो में। और आज के इस वीडियो में हम लोग class 12 English का नेक्स्ट लेसन, जो कि लेसन का नाम है The Earth, और उसका मतलब हुआ पृथ्वी। यानी कि आज हम लोग एक ऐसे प्लानट के बारे में पढ़ने जा रहे हैं जिसमें किसी किसान के बारे में व्याख्या की गई है और उसकी बहादुरी की दाद दी गई है। तो फाइनली आज के इस वीडियो में हम जो शुरू करने वाले हैं इसका पूरा का पूरा शॉर्ट समरी आपके दिमाग में फिट करने वाले हैं। तो वीडियो को अभी से कर दीजिए लाइक, और चैनल पर नए हैं तो कर दीजिए सब्सक्राइब, और दोस्तों में भी लास्ट में शेयर करके जाइएगा। तो चलिए बिना देर के हम लोग शुरू करते हैं। सुनिएगा, आज का लेसन जो है वो है लेसन 9। Class 12 वाले जितने भी विद्यार्थी हैं आप कृपया करके वीडियो देखने के बाद लास्ट में जरूर शेयर कर दीजिएगा, व्हाट्सएप पर स्टेटस लगा दीजिएगा ताकि वीडियो ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक पहुंच सके। सुनिएगा, लेसन 9 में हम लोग को पढ़ना है The Earth. यह एक स्टोरी है। जैसे कि यहाँ पर एक ऑब्जेक्टिव क्लियर हो जा रहा है कि जो The Earth नामक चैप्टर है, ये Class 12 English का जो The Earth नामक चैप्टर है, ये ऐसे है कि स्टोरी है, तो आप कहेंगे कि यह एक स्टोरी है। किसके द्वारा लिखा गया है जी? तो राइटर का नाम है H.E. Bates, ठीक है। इनकी जन्म की बात करें तो 16 मई 1905 को हुई थी और इनकी मृत्यु 29 जनवरी 1974 को हो गई। मतलब कुल मिला जुला करके यहाँ पर ऑब्जेक्टिव दो क्लियर हो गया। पहला ये कि जो चैप्टर The Earth है इसका मतलब आ, क्या बोलते हैं, ये ऐसे है कि माने स्पीच है कि स्टोरी है, तो आप कहेंगे कि यह एक स्टोरी है। और इसके राइटर कौन है, तो H.E. Bates है, ठीक है ना। इनकी जन्म कब हुई, तो 16 मई 1905 और इनकी मृत्यु की बात की जाए तो 29 जनवरी 1974। देखिए मैंने पिछले साल जो पढ़ाया था, ठीक है ना, उसमें मैंने चैप्टर के नाम के साथ साथ राइटर के नाम का पूरा का पूरा विथ लॉजिक एंड ट्रिक के माध्यम से एक वीडियो में ही बताया था कि कैसे चैप्टर के नाम के साथ राइटर का नाम याद हो जाएगा। पूरा ट्रिक के माध्यम से पूरा का पूरा 5 नंबर का पूछता है मिलान करने के लिए, एक तरफ चैप्टर का नाम दे देता है, एक तरफ राइटर का नाम, और उसको मिलाने के लिए दे देता है। तो अगर वो वीडियो नहीं देखे होंगे तो देख लीजिएगा, बहुत ही आसान और विथ लॉजिक एंड ट्रिक के माध्यम से हमने बनाया है। बहुत मेहनत और मुशक्क़त के साथ उस वीडियो को मैंने बनाया था। देखिएगा, अब जो हम समरी पढ़ाने जा रहे हैं ना, ये समरी पूरा का पूरा दिमाग में आपका फिट हो जाने वाला है। क्यों? क्योंकि किताब में जो टफ टफ वर्ड दिया रहता है ना, उसको मैं छोड़ करके बहुत ही आसान इंग्लिश ले करके और तब जा करके मैं शॉर्ट समरी लिखता हूँ। और शॉर्ट समरी आप सभी से 5 नंबर के लिए पूछता है और 100 से 120 वर्ड में लिखना पड़ता है। और विद्यार्थी क्या करते हैं, इसको ढाई तीन सौ, चार सौ, पाँच सौ वर्ड में लिख देते हैं, मतलब चार पाँच छः पेज में लिख देते हैं। उनके दिमाग में एक बात फिट रहती है कि शायद 500 वर्ड में हम लिखेंगे ना तो हमको कम से कम पाँच, पाँच नंबर की जगह पर कम से कम 200 नंबर तो मिल जाएगा। लेकिन ऐसा कुछ नहीं होता है। आप 500 वर्ड में लिखिए, 5000 वर्ड में लिखिए, अगर वो कह रहा है कि 100 से 120 वर्ड में लिखना है, इतना लिखना पड़ेगा। अगर आप लिख देते हैं तो आपको 5 नंबर मिल जाता है। तो चलिए बिना देर किए सेशन की शुरुआत करते हैं। सुनिएगा, समरी है। देखिए लिखने का, देखिए समरी लिखने का भी आपको तजुर्बा होनी चाहिए, आपको एक्सपीरियंस होनी चाहिए। अगर आप नहीं सही से लिखिएगा ना तो कहा जाता है ना कि first impression is the last impression. अगर आप पहले ही इंप्रेशन, पहले ही लाइन अगर आप गलत करेंगे ना तो आपका नंबर कट जाता है। तो सुनिएगा, पहले लाइन में किस तरीके से लिखना होता है। जैसे मान के चलिए कि The Earth नाम का चैप्टर है तो उसको लिखना है The Earth. पहले तो ये दर्शाना होगा the earth is a story, यह एक क्या है, कहानी है, written by H E Bates. किसके द्वारा लिखा गया है जी? H E Bates के द्वारा। Whose full name is Herbert Ernest Bates, यानी कि इनके हमने फुल नामों को भी दर्शा दिया है। इनका पूरा नाम क्या है? तो herbert_ernest_bates। अब एग्जामिनर को ये भी बात पता चल जाएगा कि H E Bates के द्वारा लिखा गया है, लेकिन उसके दिमाग में खटेगा यार H E Bates कौन है, तो यहाँ पर आप लिख भी दिए हैं कि herbert_ernest_bates। और देखिए इससे एक और फायदा है कि मतलब आप थोड़ा बहुत जानकारी लेकर के एक्सप्लोर करेंगे, ठीक है ना, तो शॉर्ट समरी के माध्यम से आपका 100 से 120 वर्ड पूछ जाएगा और आपका नंबर भी मिल जाएगा। तो देख रहे हैं ना, इतना ही लाइन में कब वर्ड हो गया, 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17, यहीं पर 17 हो गया, ठीक है ना। और 10 लाइन लिख देंगे तो 170 वर्ड हो जाएगा। तो सुनिएगा ध्यान से। तो the earth is a short story written by H E Bates whose full name is herbert_ernest_bates। In this story, इस कहानी में डिस्कस्ड अबाउट ए फार्मर, यानी कि एक किसान के बारे में डिस्कस किया गया है, चर्चा किया गया है, नेमली जॉनसन, यानी उस किसान का नाम क्या है जी? जॉनसन है। याद रखिएगा, पॉइंट कीजिएगा, ही यानी जॉनसन, किसके बारे में बात हो रही है? जॉनसन के बारे में, इसलिए आप ही भी लिख सकते हैं और ब्रैकेट में करके जॉनसन के बारे में। ही हैज़ सम लैंड, उसके पास कुछ, ठीक है ना, मतलब जैसे कि खेती होती है, माने खेत रहता है, ए टू व्हीलर्स, उसके पास दो पहिए की गाड़ी रहती है, some tools by which the, और कुछ देखिए सम टूल्स भी रहता है, यानी कुछ औजार भी रहता है, बाय विच, इसी औजार के द्वारा, ठीक है ना, द फील्ड फ्लोड स्लोली, क्या करता है वो, अपने खेत को जोतता है धीरे धीरे। ही जॉनसन, यानी फिर जॉनसन की बात हो रही है, ही Johnson sometimes think that everything is useless without earth, यानी कि जॉनसन सोचता है कि मतलब हर चीज़ बेकार है विदाउट अर्थ, यानी कि अगर धरती नहीं रहे तो सब कुछ बेकार है, जाहिर सी बात है। Johnson has a son namely Benji. अब देखिए जॉनसन नामक जो व्यक्ति था, जो किसान था, उसका एक बेटा भी रहता है, और ये सच है कि इस कहानी में उसका एक बेटा है जिसका नाम है क्या है, Benji. Benji was thirty years old. अब यहाँ से कहानी शुरू हो रहा है किसका, बेंजी का। सुनिएगा, Benji was thirty years old. Benji जो है ना तीस साल का व्यक्ति है। बट जॉनसन बेंजी फादर, यानी जो जॉनसन है ना, जो बेंजी के पिता हैं, ठीक है ना, जॉनसन नेवर फेल्ट that, उनको कभी ऐसा नहीं लगा बेंजी हैड बिकम क्लेवर, कि बेंजी चालाक हो गया। यानी तीस साल का है फिर भी बेंजी के पिता को यानी जॉनसन को कभी ऐसा नहीं लगा कि मेरा बेटा तीस साल का हो गया और वो चालाक भी हो गया, उनको ऐसा कभी नहीं लगा।
जॉनसन फेल्ट, जॉनसन को लगा that my son Benji is mindless, ठीक है ना। मैंने लेस का प्रयोग शॉर्ट्स वीडियो के माध्यम से बताया था और आप यहाँ पर समझ भी गए होंगे, ठीक है। देखिए जो भी शॉर्ट्स वीडियो के माध्यम से हम छोटा-छोटा वर्ड को एक ट्रांसलेशन के तौर पर हम आप सभी के बीच शेयर कर रहे हैं ना, उस वीडियो को एक मिनट दे करके अपने इंग्लिश को मजबूत कर लीजिए, इसी में भलाई है। सुनिएगा ध्यान से, ठीक है ना। जॉनसन फेल्ट, जॉनसन को लगा that my son Benji is mindless, ठीक है ना, कि जो मेरा बेटा बेंजी है ना वो मतलब बिना दिमाग का है, मतलब उसके पास दिमाग नहीं है। ऑल्सो एक क्लेवर लेस, लेस का प्रयोग बताया, देखो लेस का यहाँ पर दो जगह यूज हुआ है, क्लेवर माने चालाक और लेस माने अगर लग गया तो के बिना, ठीक है ना, माने चालाकी के बिना है, यानी कि वो चालाक नहीं है। तो ऑल्सो ए क्लेवर लेस यानी वो चालाक भी नहीं है, यानी कि जॉनसन को यानी बेंजी के पिता को ये लगा कि मेरा बेटा तीस साल का हो गया है फिर भी चालाक नहीं है, उसके पास दिमाग नहीं है, ठीक है ना। ही जॉनसन, ठीक है ना, टेक्स his son, यानी वो जॉनसन जो है ना वो अपने बेटा को ले जाता है टू द डॉक्टर, डॉक्टर के पास। देखिए कितना मतलब <laughs> अजीब है, मतलब सही बात है। देखिए किसान बहुत चालाक होते हैं मैं मानता हूँ, बट यहाँ ऐसे मतलब ये जो किसान है ना जॉनसन, इनको थोड़ा सा अजीब लगा कि मेरा बेटा लग रहा है कि दिमाग का ठीक नहीं है, वो चालाक भी नहीं है, तो वो डॉक्टर के पास लेकर के जाते हैं। डॉक्टर रियली सेड that, doctor जो है ना वास्तविक रूप से कहते हैं डैट कि this boy is not in right mind. Doctor भी कहता है कि ये जो लड़का है ना ये अच्छे दिमाग का नहीं है। We will have to give some times, हम, हम लोगों को कुछ समय देना होगा टू फिक्स इट, यानी कि इसको सही करने के लिए, ठीक है ना। देन आफ्टर, तब जाकर बेंजी कैन रिकवर, बेंजी क्या हो जाएगा, रिकवर हो जाएगा, and development will be possible, और तब जाकर के उसके अंदर विकास संभव हो पाएगा। तो यहाँ तक बहुत ही अच्छे ढंग से मैंने समझाने की कोशिश किया और आई होप कि आपको ये बहुत ही अच्छा समरी समझ में आ गया होगा। अब इसके बाद जो हम नेक्स्ट पैराग्राफ समझाएंगे ना वो भी काफ़ी आसान होने वाला है। तो यहाँ तक ले लीजिए स्क्रीन शॉट। तो चलिए बिना देर किए हम लोग नेक्स्ट पैराग्राफ को भी समझ लेते हैं और दिमाग में फिट कर लेते हैं। देखिएगा यहाँ पर the doctor ask Benji's father, पता है जो डॉक्टर है ना वो बेंजी के पिता से कहता है टू बाई सम चिकन्स, कुछ मुर्गियों को खरीदने के लिए। देखिए कितना बढ़िया सलाह दे रहा है। एंड गिव इट टू बेंजी, ठीक है ना, और कहता है कि बेंजी को खरीद कर दे दीजिए, सो that ताकि Benji can understand his responsibility, ताकि बेंजी जो है ना अपने जिम्मेदारियों को समझ सके। अच्छा सोचिए, जो इंसान गैर जिम्मेदार होता है उसको दिमाग का खराब होना या दिमाग का बेकार होना थोड़ी ना समझेंगे हम लोग। लेकिन खैर डॉक्टर जो भी निर्णय लिया मेरे हिसाब से लग रहा है कि वो ठीक है ठाक लिया, क्योंकि देखिए कोई भी इंसान जब जिम्मेदारी लेता है ना तो उसका दिमाग और ज़्यादा तेज होता है, जितनी बड़ी जिम्मेदारी उतनी बड़ी उपलब्धि। तो यहाँ पर डॉक्टर भी ठीक है किया है, मतलब चलिए ये भी अच्छा है। Benji can understand his responsibility, वो बेंजी के पिता से डॉक्टर क्यों कहा, ताकि उसकी जिम्मेदारी जब बढ़ेगी तो उसका दिमाग बढ़ेगा, ठीक है ना, बहुत अच्छा दिमाग दिया। When Benji feeds and nurture the chicken, जब बेंजी जो है ना उस मुर्गियों को खिलाएगा, उसकी पालन पोषण करेगा, ठीक है ना, He will understand his responsibility, तब जाकर के जो है ना वो अपनी जिम्मेदारियों को समझ पाएगा। आगे देखिए क्या लिखा है, this is how Benji kept chickens for years. जानते हैं अब यही हुआ, माने कि, अ, मतलब दिस इज हाउ, अब ऐसा हुआ कि बेंजी केप्ट चिकन, ठीक है ना, आ, बेंजी जो है ना वो मुर्गियों के साथ रहना शुरू किया फॉर ईयर्स, माने सालों भर। ओवर टाइम, समय बीतते ही ten chickens became a thousand chickens. अब जो दस मुर्गियों से जो शुरू किया था, अब वो दस मुर्गियों से कितना हो गया, हजारों मुर्गियां बन गए, ठीक है ना। Benji became a big businessman, और जो बेंजी था ना वो एक बहुत बड़ा बिजनेसमैन बन गया इन हिज विलेज, अपने गांव में, ठीक है। बिकॉज, क्योंकि he use to get money, ठीक है ना, बाय सेलिंग द एग्स, ठीक है ना। अब वो सुनिएगा यहाँ से, he use to get money by selling the eggs, उसके पास पैसा कहाँ से आता था, तो वो जो है ना कि अंडे को बेच करके, वो अंडे को बेच करके पैसे को प्राप्त करता था। To get money by selling the eggs, वो अंडे को बेच करके पैसा प्राप्त करता था, तभी जाकर के वो बहुत बड़ा बिजनेसमैन बना। ऑफ ऑल द हेंस, माने सभी मुर्गियों के, ठीक है ना, अंडे बेचता था और पैसे धन प्राप्त करता था। एंड इन ड्यू कोर्स, सब माने एक समय के बाद, in due course of time, एक समय के बाद, ठीक है, he became a rich man, वो क्या बन गया, एक बहुत धनवान व्यक्ति बन गया। And also build his house with that money, और उसी पैसे से अपना घर भी बनवा लिया, ठीक है। अब आप कहते हैं क्या कि सर समझ में नहीं आ रहा है, समझ में, अरे मेरे भाई थोड़ा सा ध्यान से प्रत्येक लाइन को दिमाग में बैठाएंगे और ध्यान से कहानी को सुनेंगे तब ना। आप एक ही बार वीडियो को चला कर देखते हो, स्किप करके देखते हो, कैसे समझ में आएगा, नहीं समझ में आएगा ना। थोड़ा सा समय देना पड़ता है तब जाकर के पूरा दिमाग में फिट होता है, ठीक है। मैं कह रहा हूँ ना कि जितना आसान करके मैं जो समरी को लिखा हूँ और जितना मेहनत और मशक्क़त के बाद जितना इजी बनाया हूँ ना, मुझे नहीं लगता है कि आपको किसी यूट्यूब प्लेटफॉर्म पर इतना आसान मिलेगा, ये मैं गारंटी दे रहा हूँ। सुनिएगा ध्यान से। अल्टीमेटली अंत में he goes against his parents, वो क्या होता है अंत में वो अपने पेरेंट्स के अगेंस्ट चला जाता है। And marries a girl namely Florence, और वो अंत में क्या करता है ना कि एक लड़की फ्लोरेंस नाम की लड़की से वो शादी कर लेता है। अक्सर होता क्या है ना कि लड़कों के अंदर जब मान के चलिए जब तक बेकार पड़ा है बेकार पड़ा है, लेकिन जब भी कभी वो अपना रिस्पॉन्सिबिलिटी समझते हुए अपने दिमाग की जो है ना उपज को आगे बढ़ाता है और कहीं ना कहीं से उसका दिमाग बढ़ता है, एक बहुत बड़ा बिजनेसमैन, एक बहुत बड़ा पैसे वाला और धनवान व्यक्ति बनता है ना, तो सबसे पहले धनवान व्यक्ति बनने के बाद वो शादी करने का ही दिमाग में सोचता है। ये अक्सर लड़कों के अंदर लगभग देखा गया है, ठीक है ना। तो यहाँ पर भी क्या कर रहा है, और देखिए, और वो, वो कोशिश करता है कि मैं अपने मन की और अपने, मतलब अपने हिसाब से लड़की, लड़की देख करके मैं शादी करूँ, ठीक है ना। तो आप ऐसा मत कीजिएगा, मम्मी पापा की बात मानिएगा, मम्मी पापा जहाँ शादी करने के लिए कहेंगे वहाँ आप लोग शादी कीजिएगा, बेहतर रहता है, ठीक है ना। Ultimately he goes against his parent, यहाँ पर थोड़ा सा मिस्टेक बेचारा किया है कि पैसा वाला तो बन गया, धनवान तो बन गया बेंजी, लेकिन वो क्या किया, वो अपने माता पिता के अगेंस्ट जा करके शादी किया, ठीक है ना। किस एक लड़की से, वो लड़की का नाम क्या था, फ्लोरेंस, ठीक है।
इन दिस स्टोरी, इस कहानी में राइटर सेज, राइटर कहता है, by being born on this earth, इस धरती पर जन्म लेकर मैन लर्न्स, इंसान सीखता है टू वॉक, चलना, ठीक है ना, इस धरती पर जन्म लेकर के इंसान चलना सीखता है एंड do something, कुछ करना भी सीखता है। Just as our life is useless without earth, जिस तरीके से हमारा, ठीक है ना, जीवन धरती के बिना बेकार है, ठीक है ना, यानी अनुपयोगी है, बेकार है, इन द सेम वे, उसी तरीके से human life is useless without intelligence, उसी तरीके से हमारा जीवन जो है ना बुद्धि के बिना बेकार है। अब बताइए कि ये जो शॉर्ट समरी मैंने आपको बहुत ही आसान करके बहुत ही अच्छे ढंग से आपको जो समझाने की कोशिश किया और जो आपके दिमाग में फिट करने की कोशिश किया, क्या आपको नहीं लगा कि कितना आसान वर्ड जो हमारे और आपके बीच में दिस दैट करके जो इंग्लिश बोला जाता है ना, उसी लहजे में मैंने शॉर्ट समरी लिखा। बड़े ही मेहनत और मुशक्क़त के बाद मैंने जो कहानी पढ़ करके जो आसान वर्ड इंग्लिश में जो हमारे और आपके बीच में इंग्लिश बोली जाती है ना, उसको वैसे वैसे वर्ड का मैं इसमें इस्तेमाल किया। सोचिए ना, एकदम प्रेजेंट पास्ट फ्यूचर ये तीन टेंस पढ़े होंगे ना, टेंस पढ़े होंगे ना, तो ये कहानी समझना और लिखना बड़ा आसान है। सोचिए, यूट्यूब के इतिहास में पहली बार Gyapan Academy के प्लेटफॉर्म पर class 12 English का शॉर्ट समरी इतना आसान लहजे में आपको समझाया जा रहा है। क्यों? क्योंकि मैंने जो आसान भाषा में मैंने आपको जो शॉर्ट समरी बड़े ही मेहनत और मुशक्क़त के बाद मैंने जो ये स्टोरी बनाया, जो इस स्टोरी को बहुत ही आसान लहजे में मैंने आपको समझाने की कोशिश किया, आशा करता हूँ कि आपके दिमाग में फिट हो गया होगा। तो क्यों ना एक गुरुदक्षिणा के तौर पर आप इस वीडियो को लाइक करके जाएं और दोस्तों को भी मोटिवेट कीजिए कि इस वीडियो को लाइक करें, ठीक है। और एक गुरुदक्षिणा के तौर पर एक और भी काम कर दीजिए कि जो अगर आप मोबाइल चलाते हैं, जाहिर सी बात है मोबाइल चलाते हैं तभी तो मेरा वीडियो आप देख पा रहे हैं, तो व्हाट्सएप होगा, व्हाट्सएप पर तुरंत ले जा करके इसको स्टेटस पर लगा दीजिए, ताकि आपके जितने भी दोस्त और आपके कॉन्टैक्ट से जुड़े जितने भी व्यक्ति होंगे उस वीडियो को चला कर देखेंगे और दूर दूर तक ये वीडियो फैलेगा और वहाँ से भी हमें सपोर्ट मिलेगा। तो आज के इस वीडियो में बस इतना ही, फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ। तब तक के लिए जय हिंद।